मोधी सरकार ने CEA लागू कर दिया है और ये फैसला पश्रिम मंगाल की राजनीती में एक बड़ा उलट फेर लाकर रख सकता है ये मास्टर स्टोक है खासतोर पश्रिम मंगाल के लिए कैसे यही मैं आपको आज इस वीडियो के जरीए बताऊंगी इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और इसमें News18 की रिपोर्ट का हम जिक्र करेंगे इसलिए उस रिपोर्ट में क्या कुछ सामने आया है ये भी मैं आपको बताऊंगी देखिए पश्रिम मंगाल में लोगसभा की 42 सीटे हैं जहां पर मुखे मंतरी मम्ता बैनर जी ने अपने उमीदवारों की घोशना कर दी है लेकिन CAA के लागू होते ही वहां की करीब आठ ऐसी लोगसभा सीटे बताई जा रही है जिन पर सीधा असर दिखाई देगा और वहां बढ़त अब BJP को मिलती हुई नजर आ रही है बढ़त इसलिए क्योंकि यहां पर तमाम ऐसे समुदाय के लोग रहते हैं जिन पर CAA के लागू होने का असर पड़ेगा और आप जानते हैं कि BJP समय समय पर अलग अलग राज्यों में वहां सर्वेज कराती रहती है और उन सर्वे के आधार पर जो जानकारी सामने आती है जो नतीजे वहां से निकल कर सामने आते हैं सर्वे रिपोर्ट में जो बाते सामने आती हैं उसके आधार पर कई अहम फैस पश्रिम मंगाल के लिए मास्टर स्ट्रोक कैसे है बीज़पी कैसे यहाँ पर अलग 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 लोगसभा क्षेत्रों में बढ़त बनाने जा रही है उसे आप समझेए यहाँ पर आपको यह बता दे जरूर की केंडर सथकार ने चार साल पहले यहाँ इस कानून को पास तो जो की सर्वे बीज़पी नहीं कराया था भारते जंता पार्टी की तरफ से राज्य में यानि पश्टिम मंगाल के सीमाई जो इलाके हैं वहाँ पर यह सर्वे कराया गया और सर्वे में यह जानकारी सामने आई कि यह भी बताया गया कि बांगलादेश के जो हिंदू जने वाले बीज़पी के वरकर्स हैं उन्होंने भी बड़ी जानकारी साजा की और इसी जानकारी के बाद यह फैसला लिया गया कि बीज़पी के इस सर्वे में इस बात का जिक्र था कि सीए के लागू होने का असर नाडिया और उत्तर 24 परगना यह तमाम वो जिले जिस प भारतिय जन्ता पार्टी को मिलेगा अब यह समझे कि उत्तर बंगाल में मातुआ और राजबंशी के साथ साथ यहां पर उत्तरी बंगाल में नामसूद्र समुधाय भी CAA से प्रभावित हो रहा है लाभनवित हो रहा है उन्हें यहां पर नागरिकता मिलने जा रही है जि कौन है मतुआ राजबंशी और नामसूद्र यह तीन समुधाय जो CAA से लाभनवित होरे जा रहे हैं आखर कहां कहां पर इनकी बाहुलिता है कहां यह जाधा तादाद में है और कैसे इनका असर लोगसभा की सीटों पर होगा नेके मतुआ जो है वो हिंदू शरनाथी है ज जो आबादी है उनमें इनकी जो संख्या है वो करीब 10 से 15 प्रितिशत की है यानि एक बड़ी आबादी इनकी है और राजबंशी समुधाय भी है और नामसूद्र समुधाय भी है आलकि इनकी संख्या मतुआ के मुकाबले कम जरूर है लेकिन ये भी एक बड़ी भूमे कानेफाते हैं और CAA के लागू होने से इन्हें भी फायदा होने जा रहा है अब इनकी जो बहुलिता है उनमें से तीन ऐसी सीटे थी जिसमें 2019 के चुनाव में BJP ने जीत हासल की थी 40 लाख के करीब इनकी आबादी बताई जाती है ये जो दो समुदाए हैं ये करीब 40 लाख के आसपास हैं और जलपाई गुडी, कोच बिहार और बलूर घाट के इलाके में ये बसे हुए हैं तो 2019 के लोकसभा की चुनाव के जो नतीजे आये थे उसके आधार पर ये दावा पर नादिया कभी जिक्र करना पड़ेगा जहां पर बीजेपी बढ़त बना सकती है अब जब वादा किया गया था अपने मैनिफेस्टों में बीजेपी ने पहली बार वादा किया था कि वो C.E.A. लेकर आएगी तब इसका असर चुनाव में दिखाई दिया था उसके बा वोट में इसका असर देखने को मिला लेकिन जब विधान सभा के चिना हुए आपने C.E.A. पास जरूर काया था लेकिन लागू नहीं किया तो उल्टा असर देखने को मिला और अब ऐसे में जब 2024 का चिना ठीक सामने है तो ऐसी आठ लोकसभा की सीटे जो सीधे सीधे C.E. अब उसका असर वोट में दिखाई देगा और सीधे सीधे यहाँ पर बीजेपी को एक बड़ी बढ़त इन तमाम सीटों पर पश्चुम बंगाल में मिलेगी झाल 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 झाल